सो, हमारा यूनिट नंबर वन से जो सबसे लॉन्ग फॉर्म में क्वेश्चन आ सकती है वो यही आ सकता है, बताइए macroeconomics क्या है और इसके अंदर किस किस चीजों की स्टडी किया जाता है। इतना तो सिंपल क्वेश्चन बनना नहीं चाहिए, लेकिन आएगा क्योंकि unit number one is very small, इससे ज्यादातर शॉर्ट नोट्स वगैरह सब में आ जाए, मेन क्वेश्चन में आना इसकी चांसेस प्रोबेबिलिटी कम होती है। कि macroeconomics क्या है, इसमें हम क्या-क्या पढ़ते हैं, तो हम लोगों ने इसके अंदर पढ़ा था, है ना, long term economic growth, first, first of all economic growth के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, फिर हम लोगों ने इंटरेस्ट रेट के बारे में पढ़ा था, इन्फ्लेशन के बारे में पढ़ा था, अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में पढ़ा था, बिजनेस साइकिल के बारे में पढ़ा था, अनएम्प्लॉयमेंट, बिजनेस साइकिल के बारे में पढ़ा था। तो this are the topic that we can learn in our unit number one. So ये हमारा यूनिट नंबर वन के अंदर हम लोग ये चीजें macroeconomics के अंदर पढ़ना है, and this is the subject matter of macroeconomics, that is the important topic of the macroeconomics. So first, लेकिन फिर से बोला कि इसकी सेवन एंड हाफ मार्क्स में आने की चांसेस प्रोबेबिलिटी कम है, आएगी तो आएगी तो यही सबसे आ सकती है। बताइए बिजनेस साइकिल मॉडल क्या है, इसे एक्सप्लेन करिए। तो आप बिल्कुल अच्छे तरीके से ये जो मैंने ग्राफ बना रखा है, ये आप ग्राफ के थ्रू आप इसे एक्सप्लेन करेंगे कि एक्सपेंशन कब होता है, ठीक है ना, कॉन्ट्रैक्शन कब होता है, रिसेशन कब होता है, फिर हमारा ए, ए, आ, फिर हमारा बैक, फिर हमारा इकोनॉमी फिर से कैसे आ, आता है बैक, फिर सेम शेड्यूल। तो this is our business cycle. आपको हर एक का डेफिनेशन आपको लिख करके बताना होगा कि रिसेशन किसे कहते हैं, डिप्रेशन किसे कहते हैं, तो सारा चीज को आपको एक्सप्लेन करना है कि दो क्वार्टर के अंदर कॉन्सिक्यूटिवली हो रिसेशन, दो से ज्यादा के अंदर हो डिप्रेशन। तो इस तरीके से आप बिजनेस साइकिल के बारे में, वैसे ही अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है शॉर्ट नोट्स के अंदर आ सकता है, what is unemployment, what is unemployment rate, unemployment क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या है, तो आप इजिली तरीके से वहां पर आप डिफाइन कर सकते हैं। मैंने वीडियो के अंदर सारा बात कर रखा हूँ, इसलिए डिटेल फॉर्मेट के अंदर नहीं जाऊंगा मैं, सिर्फ आपको बताऊंगा ये ये ऐसे टाइप की क्वेश्चन बनेगी, ठीक है ना। फिर इन, इन्फ्लेशन के अगर बात करते हैं तो इन, इन्फ्लेशन क्या है, ठीक है ना, and, and what is nominal and real inflation. Inflation भी दो तरीके के होते हैं, रियल नॉमिनल क्या होते हैं वो इन्फ्लेशन बताइए। इन्फ्लेशन बढ़ने के कारण मनी के ऊपर क्या इफेक्ट पहुंचता है ये बताइए। इन्फ्लेशन से हम कैसे लड़ सकते हैं ये बताइए। तो ये सारा चीज आपको बता रखा हूँ कि इन्फ्लेशन से हम कैसे लड़ सकते हैं, कि नॉमिनल क्या होता है, रियल क्या होता है, सारा इंटरेस्ट रेट नॉमिनल रियल क्या होता है मैं बता रखा हूँ। ग्रोथ कैसे डिटरमाइंड किया जाता है प्रोडक्टिविटी के ऊपर, है ना, कि किसी भी कंट्री के अंदर कितना प्रोडक्टिविटी हो रहा है।
मतलब पहले एक इंसान एक घंटे में पाँच कंप्यूटर बनाता था, अब अब एक इंसान दस कंप्यूटर बना रहा है, ज़्यादा अर्न कर रहा है सेम कंप्यूटर तो क्या प्रोडक्टिविटी ज़्यादा दैट्स वाई हम कहेंगे कि उस इस उस कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ ज़्यादा है। तो प्रोडक्टिविटी सबसे मेन जो फैक्टर होता है इकोनॉमिक ग्रोथ को डिफाइन करने का, वो क्या होता है? Productivity productivity define how much a country can gain economic growth during a specific period ठीक है ना? अगर इंडिया की बात अगर किया जाए तो 6.5 परसेंट अगर इकोनॉमिक ग्रोथ अभी चल रहा है तो वो डिपेंड करता है प्रोडक्टिविटी के ऊपर, कितना आउटपुट हमारा इंडिया प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है ना? तो इस तरीके से हमारा शॉर्ट नोट्स के अंदर छोटे छोटे क्वेश्चन और जो सबसे इंपॉर्टेंट मेरे को शॉर्ट नोट्स के अंदर क्वेश्चन लगते हैं वो है what is unemployment and what is unemployment rate what is unemployment and unemployment rate बताइए क्या है? तो ये मैं अच्छे तरीके से बिल्कुल बता रखा हूँ कि हमारे हमारे देश के अंदर पॉपुलेशन 130 करोड़, अब तो 142 करोड़ हो गया 130 करोड़ की है। तो जो लेबर फोर्स है हमारे कंट्री के अंदर वो कितने? 70 करोड़ के, ठीक है ना? 70 करोड़ के लेबर फोर्स। लेबर फोर्स का भी डेफिनेशन आपको बता रखा हूँ कि लेबर फोर्स किसे का 130 करोड़ में से सारे लोग जो है वो डिफाइन नहीं कर सकते, सारे लोग अर्न नहीं कर सकते, सारे लोग वर्क नहीं कर सकते, कुछ बूढ़े होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं। तो सभी कोई को हम फोर्स नहीं कहेंगे कि वो जॉब कर रहे हैं। इतना मेरे कंट्री के अंदर बेरोजगार 130 करोड़ में से नहीं बोलेंगे। तो लेबर फोर्स किसे कहेंगे? जो आदमी क्या चाहत रखता हूँ कि मैं काम करूँ, चाहत रखता हूँ कि मैं काम करूँ, willingness to work. And second of all, जो आदमी चाहत तो रखता है कि मैं काम करूँ, साथ ही साथ उसके पास एबिलिटी भी हो काम करने कि मैं ये काम कर सकता हूँ, उसके पास डिग्री भी हो वो काम करने का, दैट्स मीन्स कोई अगर बूढ़ा इंसान है वो सपोज दैट सपोज दैट वो अकेला है, बुढ़ापा में वो अकेला है बिल्कुल, तो वो चाहता है कि मैं काम करूँ, मैं मेरे को खाना पीना है तो काम करना है, मेरे को पैसे अर्न करना है, बट उनके पास एबिलिटी नहीं है कि वो काम कर सके, वो सक्षम नहीं है कि वो काम कर सके। तो लेबर फोर्स किसे कहेंगे? Those people which are willingness to work and ability to work, that is known as labour force. 70 crore and in 70 crore इस हमारे कंट्री के अंदर जो है, हम हमारे कंट्री के अंदर अगर जो है तो वो सात करोड़ लोग जो है वो क्या है? बेरोजगार। सात छह से सात करोड़ लोग बीच में क्या है? बेरोजगार। तो सात करोड़ बेरोजगार हैं, तो हम अगर बताएँ कि अनएम्प्लॉयमेंट किसे कहेंगे, अनएम्प्लॉयमेंट कहेंगे कि वैसे लोग, पहला जो लोग सक्षम है, चाहत है काम करने का, आपके सक्षम भी है और चाहत भी है कि मैं काम करूँ, तो चाहे तो आपको जॉब मिल सकती है एम्प्लॉयमेंट, और चाहे तो आपको जॉब नहीं मिल सकती अनएम्प्लॉयमेंट। अगर जॉब मिले लेबर फोर्स को तो उसे क्या कहेंगे? एम्प्लॉयमेंट। नहीं मिले अनएम्प्लॉयमेंट। तो अगर नहीं मिले तो कितने लोग हैं हमारे कंट्री के अंदर? Seven crore, six to seven crore लोग हैं जो है, सिक्स टू सेवन करोड़। तो अगर आप परसेंटेज निकालते हैं अनएम्प्लॉयमेंट रेट किसे कहेंगे? अनएम्प्लॉयमेंट रेट तो किसे कहेंगे? That is the labour force लेबर फोर्स में से कितने लोग जो है वो अनएम्प्लॉयड है, लेबर फोर्स में से कितने लोग जो है वो अनएम्प्लॉयड है, तो इसी को क्या कहते हैं? Unemployment rate. That is 70 crore में से अगर 6-7 करोड़ है, दैट इज 8 से 9% बेरोजगारी दर है हमारे कंट्री के अंदर। तो इस तरीके से हम डिफाइन करेंगे अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट रेट। सभी को डिफाइन करना। अनएम्प्लॉयमेंट किसे कहते हैं? वैसे लोग जो विलिंगनेस भी रखते हैं, एबिलिटी भी रखते हैं, लेकिन उन्हें काम नहीं मिला, तो वैसे लोगों को कहते हैं अनएम्प्लॉयमेंट। समझ रहे हो ना? तो इस तरीके से आपको जो मेरे को लगा कि शॉर्ट नोट्स के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट रेट आ सकता है। और बाकी ऐसे ये मैं पूरा चैप्टर आपके सामने रख दिया कि ये पूरा चैप्टर ही, क्योंकि मैं तो कोई बाबा नहीं हूँ, ठीक है ना, कि मैं कोई भविष्यवाणी करूँ और बिल्कुल आपका पेपर में वही आ जाए। इसलिए मैं प्रेडिक्ट कर सकता हूँ, आपको बता सकता हूँ कि ऐसे आप पढ़िए, ठीक है ना। There is no short, short trick of anything, कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं है कि आप शॉर्ट ट्रिक किए हो जाए। There is a risk, risk हमेशा इन्वॉल्व रहता है शॉर्ट के साथ, है ना। आप शॉर्ट डायरेक्शन से जाएँगे हमेशा रिस्क इन्वॉल्व रहता है। So I always recommended you, so please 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 watch all the lectures, ठीक है ना। जितना भी हो रखा है पूरा चैप्टर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए कि क्या चीज है। ये नहीं कि ये मैंने पढ़ रखा है, ये मैंने नहीं पढ़ रखा, ठीक है ना। सो इस तरीके से काम नहीं किया जाता है, नहीं तो आप एग्जाम में जाकर के बैठेंगे ही और कुछ नहीं करेंगे। सो पहले यूनिट की बात कर लिया, तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों से कि आज जो लोग वीडियो नहीं देख रखे हो या जो लोग वीडियो देख भी रखे हो तो आप प्लीज वन टाइम रिवाइज, जो लोग वीडियो देख रखे वो रीडिंग के साथ रिवाइज करें, नहीं देख रखे वो देखे क्या होता है ये सारे टर्म, ठीक है ना। मैंने बहुत अच्छे तरीके से दो तीन वीडियो में मैं उसे बना रखा, ठीक। Next of all is national income accounting. National income accounting मैं दो चैप्टर के ऊपर मैं बेसिकली इंपॉर्टेंट थोड़ी सी बात कर लेता हूँ, फिर मैं अगले लेक्चर में एक दो चैप्टर के ऊपर इंपॉर्टेंट बात कर लूँगा, ताकि मेरे को भरोसा है कि आप लोग यहाँ से जाने के बाद रात को जब टाइम मिलेगा आप ये दो चैप्टर में से जान लेंगे ये चैप्टर है, ये ये क्वेश्चन ऐसे बनेगा, तो ऐसे मैं पढ़ता हूँ, ऐसे मैं नोट्स रेडी करता हूँ, इसलिए मैं इस आपको इंट्रोड्यूस कर दे रहा हूँ। नेशनल इनकम अकाउंटिंग। हाँ, तो बताइए सभी कोई को फर्स्ट चैप्टर के अंदर समझ में आया कि क्या हमारा चैप्टर है और कहाँ से हमारे क्वेश्चन बनेंगे? यस और नो? सभी कोई शांत है, बिल्कुल सो रहे हैं, थोड़ा सा जागिए।
Yes bro, yes.
समझ में आया हाँ या ना?
Yes. Yes.
Everyone, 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 there is not a single guy that is Shubham, everyone.
Yes bro, yes.
Everyone यार, the only thing that attach you and me is this chat box, and if you can't answer in this one, so uh, फिर कांटेक्ट नहीं होगा तो फिर अच्छे से पढ़ाने का मजा नहीं आएगा।
यस भैया, got it.
Okay, so so let's come to national income accounting. National income accounting किसे कहते हैं? इससे एक और जो क्वेश्चन बन सकता है, मेरे को लगता है जो यूनिट नंबर वन से वो बन सकता है, बताइए हमारा दो तरीके के लोग होते हैं, scientist are of two type, है ना, दो तरीके के साइंटिस्ट हमारा होते हैं। तो पहले जो होते हैं वो क्या, नॉर्मेटिव, ठीक है ना, नॉर्मेटिव इकोनॉमिस्ट किसे कहते हैं और पॉजिटिव इकोनॉमिस्ट किसे कहते हैं। नॉर्मेटिव एंड पॉजिटिव इकोनॉमिस्ट किसे कहते हैं, इसके ऊपर मैं अच्छे तरीके से बात कर रखा हूँ। पॉजिटिव इकोनॉमिस्ट का मतलब वैसे इकोनॉमिस्ट सिर्फ वो इकोनॉमी के लैंग्वेज में सोचे कि मेरा जीडीपी कैसे बढ़े, हमारा ग्रोथ कैसे बढ़े, उनको फर्क ना पड़ता है कि सारे लोगों पे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है या नहीं, हमारा सिर्फ केक का साइज बढ़ना चाहिए। यूनिट नंबर वन हम लोग सेमेस्टर वन के अंदर पढ़ रखा है, इक्वलिटी एंड एंड दूसरा इफिशियंसी। तो जो साइंटिस्ट सिर्फ इफिशियंसी के बारे में सोचते हैं, मतलब हमारा पाई कैसे बड़ा हो, हमारा इकोनॉमी कैसे बड़ा हो, तो वैसे साइंटिस्ट को कहते हैं क्या, positive economist, positive approach. But वैसे साइंटिस्ट जो वो सोचते हैं इक्वलिटी, कि हमारा बड़ा पाई नहीं हो, हमारा बड़ा पिज्जा नहीं होना चाहिए, इक्वल पार्ट में उसे डिवाइड करना है, हर एक वर्क में पैसा होना चाहिए, ऐसा नहीं सिर्फ अडानी अंबानी के पास ही पैसा हो। सो वैसे अप्रोच को कहते हैं normative. Not they are thinking about कि हमारा इकोनॉमी क्या, हमारे लिए बेटर क्या, हमारे कंट्री के लिए बेटर क्या, तो वो पॉलिसी मेकर के नजरिए से सोचते हैं। कौन हमारा नॉर्मेटिव, पॉजिटिव सोचते हैं इकोनॉमिस्ट के नजरिए से, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको पूछ सकते हैं, एक दो डिफरेंसेस मैं उस वीडियो के अंदर बता रखा हूँ। Let's come to national income accounting. National income accounting की बात करते हैं तो ये है क्या? अकाउंटिंग का मतलब होता है सम। क्या सम? कि पूरे इकोनॉमी के अंदर जितने भी चीजें उसको सम करो, वो हमारा अकाउंटिंग बताएगा। नेशन का मतलब हमारा देश, तो हमारे देश के अंदर कितना इनकम है उसका सम करे, वो मेथड बताता है किसके through? National income accounting. National income accounting कि हमारे देश के अंदर पूरे इकोनॉमी के अंदर कितनी इनकम है, कितनी हमारा जीडीपी है, वो हम नेशनल इनकम अकाउंटिंग के थ्रू जानते हैं। So national income accounting it measure economy activities, कि हमारे इकोनॉमी के अंदर कितना एक्टिविटीज है।
ठीक है ना? जो भी एक्टिविटी हमारे इकोनॉमी के अंदर हो रही है उसको मेजर करता है नेशनल इनकम अकाउंटिंग। फिर हम लोगों ने तीन तरीके के इसके अंदर पढ़ा था कि इकोनॉमिक एक्टिविटी तीन तरीके के हो सकते हैं। पहला कि हमारे इकोनॉमी के अंदर कितना आउटपुट है, दूसरा हमारी इकोनॉमी के अंदर लोगों के पास कितना इनकम है उसको मेजर करो, और तीसरा लोग कितना खपत कर रहे हैं उसको मेजर करो। ठीक है ना, कि, कि इंडस्ट्री कितना आउटपुट बना रही है, कितना लोगों के पास इनकम मिल रहा है बनाने के कारण, और कितना लोग खर्च कर रहे हैं। तो एक ही चीज तीन तरीके से देखा जा रहा है। जितना आउटपुट बनाएगी उतना ही लोग पास इनकम होगा जो उसके अंदर काम करेंगे, अल्टीमेटली उतना ही इनकम होगा, और जितना इनकम होगा उतना ही खर्च करेंगे। So all the three approach is same. हम लोगों ने ऑरेंजिन और जूसिन वाले एग्जाम्पल के थ्रू समझा था बहुत अच्छे तरीके से कि क्यों तीनों अप्रोच सेम होता है। तो पहला क्वेश्चन आपसे बनेगा, बताइए नेशनल इनकम अकाउंटिंग क्या है, बताइए what are the various method through which we calculate national income accounting, कौन कौन सा मेथड है जिसके थ्रू हम करते हैं। So there is output approach, income and spending. Output approach को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोडक्ट। देखिए जो, जो कोई भी इंसान जानता है यहाँ पर कि क्या है, वो अपने कॉन्फिडेंस के लिए आप चैट बॉक्स में लिखिए कि मैं यहाँ पे बोलूं आउटपुट को, आउटपुट अप्रोच मेथड करने, मेजर करने के तरीका को क्या कहते हैं, तो आप लिखिए चैट बॉक्स के अंदर कि प्रोडक्ट अप्रोच, इनकम अप्रोच को क्या कहते हैं, स्पेंडिंग वाले अप्रोच को क्या कहते हैं। तो आप टाइप करते रहिए ताकि आपको रिकैप भी होता रहे और आप लिखेंगे तो आपसे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी आएगा कि मैं जानता हूँ, ठीक है ना। तो जो भी इंसान जानते हैं वो like Kartik, like Shubham, I I expect कि आप लोग लिखो, ठीक है ना। Like, uh, Aditya, like Himanshi, so this guys are, uh, like Gopis, this guys are permanent, ये, ये डेली रेगुलर आ रहे हैं। So please you can type in the chat box because you know about this thing. तो दिस इज प्रोडक्ट अप्रोच किसे कहते हैं। Second one is income approach किसे कहते हैं, income approach. And third one is spending means expenditure approach किसे कहते हैं, एक्सपेंडिचर अप्रोच, ठीक है ना। तो ये product approach, income approach, expenditure approach. तो पूछेगा बताइए नेशनल इनकम और अकाउंटिंग के, and what are the different approach through which we can calculate national income accounting. So you have to say product approach, जहां पर हम क्या करते हैं मार्केट वैल्यू आउटपुट का देखते हैं, बात कर चुके हैं। इनकम अप्रोच जहां पर सारे इनकम को सम करते हैं, पंचतंत्र, बिल्कुल। Next one is expenditure approach. Expenditure approach के अंदर क्या करते हैं, जितना भी टोटल स्पेंडिंग हुआ है उसको हम लोग सम करते हैं, जितना भी इकोनॉमी के अंदर टोटल खर्च हुआ है उसको हम लोग सम करते हैं, that is expenditure approach. So ये तीन अप्रोच और तीन अप्रोच के थ्रू हम कैसे मेजर करते हैं वो भी हम लोग बात कर चुके हैं प्रीवियसली। इसमें मार्केट वैल्यू देख, मार्केट वैल्यू कि मार्केट वैल्यू को सम करो। मार्केट वैल्यू किसे कहते हैं, मार्केट वैल्यू कहते हैं कि जिस प्राइस के ऊपर कोई भी चीज बिक रहा है, कोई कार है उसकी दाम आठ लाख रुपए, ठीक है ना, लेकिन इस कार को बनाने में किसी किसी दूसरे कंपनी से, जो कार वाली कंपनी है वो दू, किसी दूसरे कंपनी से टायर खरीदा होगा, ब्रेक खरीदी होगी दूसरे कंपनी से। तो क्या ये कार बनी तो इसका दाम उसने आठ लाख रुपए रखा, तो ये जो टायर और ब्रेक जो इसकी कॉस्ट आ रही है दो लाख रुपए, ये तो आठ लाख रुपए के अंदर ऑलरेडी है, इंक्लूड करके आठ लाख बनाया होगा। तो अगर हम लोग टोटल वैल्यू निकालना चाहे कि कितनी होगी, तो आठ लाख यहाँ पर प्रोड्यूस की गई और दो लाख यहाँ पे प्रोड्यूस की गई, तो दस लाख रुपए। बट ये दो lakh is included in this eight lakh, this two lakh is included in included in eight lakh, because वो कार की पूरी वैल्यू बताएँगे, जो भी गुड्स को यूज किए हैं, कार, ब्रेक, सीट कवर, कुछ भी, तो वो सारे कैलकुलेट कर, तो वो इंक्लूडेड है। तो यहाँ पर क्या हुआ, दो लाख यहाँ भी है, दो लाख यहाँ भी है, इस कारण क्या करेंगे, एक दो लाख को माइनस करेंगे, नहीं तो डबल काउंटिंग हो जाएगी। डबल काउंटिंग दो बार हम दो लाख को कैलकुलेट कर देंगे, हमारी वैल्यू ज्यादा आ जाएगी, इसलिए हम ये दो लाख को माइनस कर देंगे। एंड दिस टू लाख को क्या कहते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स। वैसा गुड जो दूसरे गुड्स को बनाने में यूज आए उसे क्या कहते हैं हम लोग, इंटरमीडिएट गुड्स, समझ रहे हो। So this two lakh is intermediate goods, ठीक है। तो ये इंटरमीडिएट गुड्स को हम माइनस करते हैं, जब जब हम फाइनल निकालते हैं तो उसमें इंटरमीडिएट को माइनस करेंगे। जो जो कार में जो बनाने में यूज आ रहा है, ये पेन है, इसके अंदर यूज आई होगी, चिप यूज आई होगी। कोई आप, आपके पास अगर कोई पेन है तो पेन बनाने में उसके अंदर रेफेल आयल लगती है तो दूसरे कंपनी से वो खरीदा होगा, तो इंटरमीडिएट गुड्स है उसे हम माइनस करेंगे because they use in other goods. That's why हम लोग ऐसे मार्केट वैल्यू को कैलकुलेट करते थे, हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू देख चुके थे। इनकम अप्रोच में हम लोग बात कर चुके बहुत अच्छे तरीके से पंचतंत्र कि पाँच तरीका है कमाने का। पहला कमाने का तरीका है भैया क्या, आप जो अर्न करें that is compensation of employees, है ना। कोई कोई प्रोफेसर अगर कॉलेज के अंदर है वो अर्न करे अपने income, that is compensation of employees, पहला तरीका कमाने का, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज जो आपको वेज मिले। दूसरा तरीका प्रॉपर्टी के थ्रू, आप आप प्रॉपर्टी है, आप आपके पास कार है, आप आप कार को रेंट पे दे दिया, आपके पास ट्रैक्टर है, आपने ट्रैक्टर को रेंट पे दे दिया, वहाँ से आप अर्न कर रहे हैं through second way of income. Third way of income is propertial income, third way is rental income. क्या income? Rental income. Rental income आपके पास घर था चार फ्लैट का, एक में आप रहते थे, तीन को भाड़े पे दे दिया, वहाँ से आप अर्न कर सकते, rental income. Fourth one is fourth one is आपने सोचा ग्राउंड फ्लोर के अंदर एक शॉप खोल लिया जाए छोटा सा, ताकि ताकि ऑफ टाइम में मैं कुछ एक्टिविटी कर सकूँ, कुछ अर्न कर सकूँ। तो यहाँ से आप दुकान खोलने से आपको कॉर्पोरेट प्रॉफिट आएगा कि corporate profit. And fifth income is what? Fifth income is आपके पास बहुत सारा पैसा आ गया, कॉलेज में प्रोफेसर भी हैं, प्रॉपर्टी के थ्रू भी, रेंटल इनकम भी, कॉर्पोरेट प्रॉफिट भी। ये पैसे को ऐसे रखने से अच्छा है किसी को लोन पे दो, उधार पे दो, बैंक को दो, किसी दोस्तों के दो, दो पैसे, तो वहाँ से आपको क्या होगा, इंटरेस्ट मिलेगा। तो fourth one is interest income, समझ रहे हो? So this five way of earning income is known as Panchatantra. मतलब हम ये बुक में पंचतंत्र नहीं लिखा हुआ है, मैं बोलता हूँ इसे पंचतंत्र। तो इस पंचतंत्र को अगर ऐड करेंगे तो क्या बनता है, नेशनल इनकम, नेशनल इनकम, समझ रहे हो ना? तो पूरे इकोनॉमी के अंदर कितनी इनकम है, सारे इनकम को ऐड कर दो तो ये नेशनल इनकम बन जाएगा, ठीक है ना? तो इस तरीके से फिर हम लोग ने बहुत सारा हम लोग ने मैथमेटिकल पार्ट इसके बाद किया था कि एनएनपी के ऊपर हम लोग पहुँचे थे यहीं से, समझ रहे होंगे। जो एनएनपी की बात करते हैं तो national income plus national income plus net indirect tax, net indirect tax, net indirect tax अगर करते हैं तो यह हमारा क्या बन जाता है, एनएनपी। क्या बन जाता है, एनएनपी, जब हम लोग नेट इनडायरेक्ट टैक्स ऐड करते हैं। अब अगर एनएनपी के अंदर अगर हम लोग क्या नेट फैक्टर पेमेंट ऐड करते हैं, नेट फैक्टर पेमेंट, तो ये हमारा जीएनपी बन जाता है, जीएनपी। तो ये सारा हम लोग मैथमेटिकल पार्ट आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, जो नहीं देखे वो जाकर के वीडियो, प्रीवियस वीडियो को आप देखें। Product method, output product is same, output method and product method is same, they are called as a product method. Output को मेजर करना as a form of market value, out कितनी मार्केट वैल्यू है किसी भी आउटपुट को, उसको मेजर करो, that is known as product method. Getting Shubham, getting Shubham, जल्दी ये और नो। कैसे हम आउटपुट मेथड को मेजर करते हैं उसे कहते हैं product method. Getting? Okay, so so this one की ये तीन तरीका क्या होता है, कैसे आप बहुत अच्छी तरीके से मैं बना रखा हूँ वीडियो, बहुत पार्ट में मैं बहुत ही बेसिक से बना रखा हूँ, कम से कम इसके ऊपर मैंने चार पाँच छह क्लास लिया होगा, ठीक है ना। आप बिल्कुल वहाँ से जाइए, देखिए, आपको एक एक पॉइंट, छोटा छोटा पॉइंट आपको समझ में आया क्या अप्रोच है, कैसे मेजर करेंगे, एनएनपी क्या होता है, जीएनपी क्या होता है, जीडीपी क्या होता है, ठीक है। उसी तरीके से क्वेश्चन बन सकता है, बताइए जीडीपी और जीएनपी क्या होता है, एनएनपी क्या होता है, ये तीनों के बीच में क्या रिलेशन है, बता चुका हूँ मैं, ठीक है ना। तीनों के बीच में क्या रिलेशन है, जीएनपी, जीडीपी, मैं सारा चीज ऑलरेडी डिस्कस कर रखा हूँ, तो अब वहाँ से देखिए। ओके, फिर हमारा आता है expenditure approach. What is expenditure approach? तो एक्सपेंडिचर अप्रोच किसे कहेंगे? जब हम लोग टोटल स्पेंडिंग को सम कर देंगे तो उसे क्या कहेंगे, एक्सपेंडिचर अप्रोच कहेंगे। टोटल जितना भी अप्रोच है उसको सम कर दे, ठीक है ना। तो, तो अगर बात किया जाए गया कि पहला जो खर्च किया गया, देखिए तो अगर हम लोग खर्च के नजरिए से देखें तो वहाँ पर हम लोग एग्जाम्पल देखे थे ऑरेंजिन और जूसिन, वो वाला मैं कहता हूँ कि एग्जाम्पल आप अपने माइंड के अंदर डाल लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बनेगा ही बनेगा कि बताइए अप्रोच क्या होता है डिफरेंट। तो वो अगर एग्जाम्पल आप ऑरेंजिन और जूसिन वाला डालते हैं, बिल्कुल आप, आपका पेज भी भरेगा, आप कॉन्सेप्ट के साथ लिखेंगे, टीचर्स भी देखेगा तो कहेगा बच्चे ने रीडिंग को पढ़ करके एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा है और उसके थ्रू अप्रोच को समझाया है। सो आई आर्ग्यू एवरीवन की वो ऑरेंजिन और जूसिन वाला जो एग्जाम्पल है कि कोई ऑरेंज का खेती करता है, वो जूस वाले को देता है, कुछ मार्केट में दस हजार का बेचता है, बाकी जो पैसे बच गए चालीस हजार का वो जूस वाले को दे देता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको ऑरेंजिन और जूसिन वाला करना ही है आपको, ठीक है ना। तो उसके थ्रू आपको एक्सपेंडिचर अप्रोच बताना है कि कितने लोग, कि लोग जो है पहले तो खर्च कर रहे हैं पब्लिक कितने की खर्च कर रही थी जूस खरीदने में डायरेक्ट ऑरेंजिन से दस हजार की, अब एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है ना। दूसरा, जूस वाले के पास लोग पीने के लिए आ रहे थे, जूस पीने के लिए कितने की, चालीस हजार की, तो टोटल खर्च कितना, दस और चालीस पचास हजार की। तो this is our expenditure approach कि लोगों ने खर्च कितना किया ऑरेंज खरीदने में, जूस वाले के पास कितने लोगों ने खर्च किया जूस पीने में, तो that is fifty, that is expenditure approach के थ्रू हम लोग ऐसे बताएँगे, ठीक है, ओके। उसके बाद हमारा जो, जो मैं आशा करता हूँ जो क्वेश्चन है वो बनने का, वो है nominal GDP and real GDP. Nominal GDP and real GDP, कि नॉमिनल जीडीपी किसे कहते हैं, रियल जीडीपी किसे कहते हैं, and what is the difference between them, मतलब ना यहाँ से बिल्कुल क्वेश्चन बनेगी। या फिर हमारे टाइम में जो बना था वो जीडीपी डिफ्लेटर, यहीं से आपका आया था जीडीपी डिफ्लेटर, कि जीडीपी डिफ्लेटर किसे कहते हैं, तो nominal GDP by real GDP, GDP by real GDP, इस तरीके से हम जीडीपी डिफ्लेटर। नॉमिनल जीडीपी किसे कहते हैं, मार्केट प्राइस के ऊपर अभी 2022 के अंदर प्राइस क्या है, 2022 के अंदर क्वांटिटी कितनी सेल हुई है, तो ये क्या है, ये नॉमिनल है। अभी की बात करते हैं, करंट की बात करेंगे, जब भी नॉमिनल आएगा मतलब करंट, अभी कितना प्राइस है, अभी कितना क्वांटिटी। रियल की अगर बात करते हैं तो हमारा क्या, रियल का मतलब है कि आप एक बेस ईयर तय कर लेते हैं कि 2011 के कंपैरिजन में अभी हमारा कितना आउटपुट बन रहा है, क्योंकि नॉमिनल के अंदर, नॉमिनल के अंदर क्या हो सकता है कि हमारा जीडीपी, हमारा जो इकोनॉमी है जीडीपी, वो बढ़ सकता है कि उसका वैल्यू ज्यादा हो सकता है आउटपुट के कारण, सपोज क्वांटिटी बढ़ गया और प्राइस के कारण प्राइस बढ़ गया हो, तब पर भी दिखाएगा कि हमारा जीडीपी तो बढ़ गया है।
बट प्राइस बढ़ने के कारण जीडीपी बढ़ना is not a correct measure, because वो इन्फ्लेशन के कारण हमारा जीडीपी इंक्रीज किया है। That's why nominal method is not a good method to measure any measure our economy, कि हमारा इकोनॉमी सही कितना कर रही है। बिकॉज नॉमिनल के ऊपर अगर हम मेजर करते हैं तो उसके अंदर क्वांटिटी से भी हो सकता है, प्राइस से भी हो सकता है। वो भी अगर प्राइस से वो इंक्रीज कर जाए तो वो सही तरीका नहीं, क्योंकि प्राइस बढ़ने के कारण जीडीपी बढ़ गया, वो तो इन्फ्लेशन के कारण ज्यादा शो कर रहा है, क्वांटिटी तो नहीं बढ़ा आपका। So that is not correct measure, we measure through real GDP. मैं क्या करता हूँ कि पिछले प्राइस को फिक्स कर देता हूँ, प्राइस चेंज नहीं किया, कि प्राइस फिक्स है कि 2011 के अंदर इतना प्राइस था और अभी कितना क्वांटिटी बना है 2022 के अंदर, तब हम मेजर करेंगे कि 2011 के अंदर प्राइस क्या था और 2021 के अंदर कितना क्वांटिटी बना। प्राइस क्या है, फिक्स है। अब हम क्वांटिटी को यहाँ से रिलेट कर सकते हैं कि इतना क्वांटिटी हमारा ग्रोथ पिछले ईयर के कंपैरिजन में इस ईयर इतना ज्यादा हुआ है। कब? जब प्राइस को फिक्स कर दिया। वहां पे प्राइस नहीं फिक्स था, दैट्स वाई प्राइस उसके अंदर इंक्लूडेड। हो सकता है कि इन्फ्लेशन के कारण जीडीपी बढ़ जाए। अब यहाँ पे नहीं हो सकता बिकॉज प्राइस इज फिक्स। हमेशा जीडीपी इंक्रीज करेगा तो वो शो करेगा इकोनॉमिक ग्रोथ के कारण, आउटपुट के ग्रोथ के कारण, समझ रहे हो ना? That's why you use real GDP, जिसके अंदर हमारा एक्चुअल इकोनॉमी के अंदर कितनी, ठीक है ना, एक्चुअल इकोनॉमी के अंदर हमारा कितनी है उसके ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है। Give me a second please, give me a second.
So sorry for disturbance. So this is our the part of nominal and the real, कि नॉमिनल रियल से कैसे क्वेश्चन बनेंगे और आपको एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करना होगा। मैं एग्जांपल के थ्रू आपको बताया हूँ अच्छी तरह। और जीडीपी डिफ्लेटर, इस चीज को याद कर लीजिए कि जीडीपी डिफ्लेटर किसे कहते हैं, और सिर्फ ये लिख करके आ जाएगा तो आपको नंबर एक मार्क्स मिलेगा, समझ रहे हैं ना। इसके लिए आपको नॉमिनल किसे कहते हैं, रियल किसे कहते हैं, फिर आपको डिराइव करके लाना है कि जीडीपी डिफ्लेटर वो बताता है कि कितना हमारा प्राइस, कितना हमारा नॉमिनल के वैल्यू में कितना चेंज करे ताकि हमारा रियल आ जाए, ठीक है ना। ये नॉमिनल और रियल की रिलेशन बताता है कि हमारा कितना है, that is known as GDP deflator. इसका डेफिनेशन भी मैं वहाँ पे बात कर चुका हूँ। उसी तरीके से परचेसिंग पावर पैरिटी किसे कहते हैं, purchasing power parity, power parity उस वीडियो के अंदर मैं बात कर चुका हूँ परचेसिंग पावर पैरिटी के बारे में, ठीक है ना, कि परचेसिंग पावर पीपीपी किसे कहते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा इंटरेस्ट रेट के ऊपर था कुछ कि नॉमिनल रियल किसे कहते हैं, तो हम लोग जानते हैं real interest rate is equal to nominal interest rate minus inflation. महँगाई को भैया माइनस करो, समझ रहे हो। So this is our relation, हम लोग बात कर चुके हैं, ठीक है ना। वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं। इन्फ्लेशन के ऊपर हम लोगों ने बात किया था कि इन्फ्लेशन किसे कहते हैं, है ना, कि छोटा छोटा सा पार्ट ये सब था, इन्फ्लेशन, इंटरेस्ट रेट, तो ये सब के ऊपर हमारा वो था। तो इस चैप्टर से अगर देखा जाए कि हमारा इंपॉर्टेंस क्या बनेगा, first why three approach are equivalent, क्यों तीनों अप्रोच इक्वल होते हैं। आपको ऑरेंज इन जूस इन वाले इसके एग्जांपल, नेशनल इनकम अकाउंटिंग किसे कहते हैं, कैसे मेजर करते हैं, सेकंड, ठीक है ना, that is product income. मैंने तीनों अप्रोच को आपको एक्सप्लेन करना होगा। और national income accounting that measure the economic activity of any country, ठीक है ना। उस, उसके बाद थर्ड, उसके बाद थर्ड वन, किसी, किसी तीनों के ऊपर बोल देंगे बताइए प्रोडक्ट अप्रोच क्या है और कैसे मेजर करते हैं, मतलब तीनों में से कोई भी एक, ठीक है ना। बताइए एक्सपेंडिचर अप्रोच क्या है, कैसे मेजर करते हैं, बट बताइए इनकम अप्रोच क्या है, हम कैसे मेजर करते हैं। तो आपको वहाँ पर आपको एक्सप्लेनेशन तीनों को देना हो, ठीक है ना, ओके। और अगर नेक्स्ट वन की बात करते हैं, जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी के बीच में क्या रिलेशन है, ये that is fourth one. And and last one is Last one is GDP deflator. GDP deflator किसे कहते हैं या नॉमिनल और रियल जीडीपी के बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है ना। तो इस तरीके से इस चैप्टर के अंदर पाँच पाँच करिए, आपका काम बन जाएगा। एक दो आपका आएगा ही आएगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा। सबसे ज्यादा चांसेस रहेगी कि तीनों अप्रोच में से कोई एक देगा, बोलेगा उससे एक्सप्लेन करिए, तो आप उसे एक्सप्लेन करेंगे। गेटिंग माय पॉइंट? तो इस तरीके से हमारा इस एक्सरसाइज से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अब आपको सेम लिंक के थ्रू फिर से ज्वाइन करना है ताकि मैं आगे आपका वर्क करा सकूँ ये हमारा यूनिट नंबर फोर के ऊपर। तो ये हमारा दो यूनिट का इंपॉर्टेंट टाइप की क्वेश्चन। मैं आपको आने वाले टाइम में मतलब, मतलब कुछ दिनों के अंदर ये यूनिट खत्म होने के बाद मैं आपको हर चैप्टर की जो प्रीवियस ईयर पूछ चुके हैं वो यहाँ पे लाऊँगा और सभी को सॉल्व कराऊँगा। हर चैप्टर के प्रीवियस ईयर मैं कर, मैं लाऊँगा यहाँ पर कि क्वेश्चन ये देखो, ये को इंपॉर्टेंट है, ये पूछा है, ये पूछा है, और उसके बाद सभी से सॉल्व कर। इसलिए उस चीज के लिए रेडी रहने के लिए आप लोगों को सारे लेक्चर्स को कंप्लीट करना होगा, समझ रहे हैं ना। आपको लेक्चर्स को देखना स्टार्ट करना होगा। अब कोई, अब कोई भी आपको आ, मतलब ये नहीं कि मैं यहाँ बिजी हूँ, किसी का बर्थडे है, किसी का, nothing, you have to make, क्योंकि एक बार अगर आदत लग गई ना कि एग्जाम को कैसे भी पास कर लो, पूरा सेमेस्टर निकल जाएगा पास करते, कैसे भी पास कर लो। एक बार अगर आदत ये ये गंदा वाला लगा कि अरे यार पास कर लो, कैसे भी पास करने के लिए पढ़ लो, तो this is very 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 गंदा आदत। नेक्स्ट सेमेस्टर हम कर लेंगे, लेकिन नेक्स्ट सेमेस्टर कसम से इस गं, इस सेमेस्टर से भी आपका गंदा होगा काम, नेक्स्ट सेमेस्टर के, इस सेमेस्टर से भी अंदर, उस दिन तो आप एक दो दिन पहले पढ़िएगा। इसलिए अभी आदत सुधारे कि नहीं मुझे अच्छा नहीं, पास नहीं, मुझे अच्छा मार्क्स लाना है, अच्छा पेपर लिखना है, ठीक है ना। इसलिए सभी कोई वीडियो देखी, मेरे लिए नहीं अपने लिए, ठीक है। जो फिर से आप सेम लिंक के थ्रू ज्वाइन करें बिकॉज इसकी टाइम लिमिट एक्सीड करने वाली है, और फिर हम लोग आगे बात करेंगे यूनिट नंबर फोर टाइप टू। हाँ, कुछ लोग यहाँ से जा भी सकते हैं आ, क्योंकि लैक हो, हो जाएगा, तो आप, आप लोग मूव भी कर सकते हैं या छोड़ना हटाना, बट आपको फिर एग्जाम में इस चीज का भुगतना पड़ेगा। So let's join everyone with same link, okay.